दोस्तों गुड मॉर्निंग सबको राधे राधे। तो आज कान्हा जी का भोग मैं ही बना रहा हूँ ठाकुर जी का। तो ठाकुर जी का आज भोग में लौकी की सब्जी, लौकी का कतरा, आलू का कतरा और रोटी आज उनके भोग में जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले हम लौकी ले लिए हैं और लौकी को हम इसमें से थोड़ा सा कतरा के लिए निकाल लेंगे और बाकी की सब्जी बना देंगे। तो दोस्तों अभी हम करते हैं लौकी को कट करके साफ़ करके रख लेते हैं, मगर सब्जी बनाने से पहले हम कतरे की तैयारी करते हैं। तो दोस्तों कतरा बनाने के लिए सबसे पहले हमने ले लिया है बेसन और इसमें डाल दिया है हल्दी, नमक और मिर्ची पाउडर। तो दोस्तों अभी हम करते हैं, ये देखिए हमारा इधर सब्जी भी हमने काट के रख लिया था और इधर हमने कतरा का भी काट के रख लिया था। तो दोस्तों अभी हम सबसे पहले कतरा बनाएंगे, फिर उसी कढ़ाई में हम सब्जी बनाएंगे। तो कतरा बनाने के लिए हमने ये ले लिया है बेसन, सारी चीज़ें ले ली हैं। अब इसको हम बैटल, इसका बैटल बना लेंगे। इधर कढ़ाई भी हमने रख दिया है गर्म होने को। तो दोस्तों सबसे पहले हम इस बेसन का बैटल बना लेंगे, घोल बना लेंगे। हमने बैटल अपना बना लिया है, तो अब कतरे की तैयारी करते हैं। तो बैटल हमारा इधर हमने कढ़ाई में अपने ऑयल भी डाल दिया है। इधर हमने देखिए हमारी कढ़ाई में ऑयल भी डल गया और गर्म हो गया है। इधर हमारा बैटल, हमारा इधर बैटल देखिए तैयार हो चुका। अब हमारी जितनी इसमें हमने कतरा काट रखा है वो सारा का सारा इस बैटल के अंदर जाएगा और एक एक करके हम अपने कढ़ाई के अंदर इसको इसको फैला देंगे ताकि अच्छे से हम इसको फ्राई कर लें। तो दोस्तों ये देखिए हम जो है अपने कतरे को जो है हम इसमें कढ़ाई में एक एक करके देखिए डाल रहे हैं। इस तरह से सारे अपने जो लौकी के कतरा हमने काट के रखा है वो पूरे के पूरे कढ़ाई में कवर कर लेंगे। इस तरह से एक एक करके हम इसमें अपना इसको फैला लेंगे ताकि हमारा जो एक एक कतरा है वो अच्छी तरीके से पक जाए। ये देखिए दोस्तों हम पूरा का पूरा इसको कवर कर ले रहे हैं इस तरह से। ये देखिए दोस्तों हमारा पूरा का पूरा जो है कढ़ाई कवर हो चुकी है कतरों से। तो अच्छे से हम इसको डीप फ्राई कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों कितना बढ़िया, कितना खूबसूरत दिख रहा है दोस्तों। दोस्तों तो पावनी की मम्मी की तबीयत ठीक नहीं है तो हम ही, मैं ही आज भी कान्हा जी का भोग बना रहा हूँ और टेस्टी यमी कान्हा जी के लिए भोग बना रहे हैं, जिसमें हमने पहले सोच रखा था आज क्या कान्हा जी को भोग देंगे। कल भी उनको टेस्टी टेस्टी भोग दिया था। तो दोस्तों आज कान्हा जी को हमने भोग में सोचा कि आज क्यों ना डिफरेंट बनाते हैं। तो कतरा ही बना लिए, सब्जी बना ली, रोटी भी बन गई। तो दोस्तों देखिए हमारा जो है लौकी का कतरा वो करीब करीब पक चुका है और अब इसको हम निकाल लेते हैं। ये देखिए दोस्तों पक गया है। अब इसको निकाल करके हम अलग से थाली, ये देखिए दोस्तों हमने थाली में निकाल के रख लिया है। कितना बढ़िया क्रिस्पी टेस्टी और बढ़िया सा दिख रहा है। और ये दोस्तों हमने आलू का भी कतरा बना लिया है। तो दोस्तों अब सब्जी की तैयारी करते हैं। तो हमारा कतरा बन चुका है। तो अब इधर हमारा जो ऑयल है वो उसमें बचा हुआ था कढ़ाई में, तो अभी इसमें हमने डाल दिया है जीरा और हरी मिर्ची डाल दी है दोस्तों। अब ये गया हमारी सब्जी, लौकी कटी हुई लौकी गई कढ़ाई के अंदर। और बाकी इनकी इसके अंदर इंग्रेडिएंट जाएगा दोस्तों। अभी हम इसमें डाल रहे हैं अपना, इसको देखिए हमने डाल दिया है लौकी।
तो दोस्तों ये गया इसके अंदर नमक, ये हमने नमक डाल दिया। और इसके अंदर गया ये हल्दी हल्दी पाउडर हमने डाल दिया है। और बहुत ही सिंपल, बहुत ही आसान और थोड़ा सा डाला है सब्जी मसाला दोस्तों। और बहुत ही सिंपल, बहुत ही आसान तरीके से हमने आज खाना बनाया है कान्हा जी के लिए। और इधर हमारा रोटी की तैयारी हो रही है तो हमने आटा ले लिया है, चाल करके हमने आटा ले लिया, साफ़ करके आटा ले लिया है। और आटा आटे को हम अच्छे से गूंद के रख लेंगे। देखनी हमने आटा को गूंद के रख लिया है। और इधर हमारी सब्जी भी रेडी हो चुकी है। तो दोस्तों अब इसमें जाएगा हमारा टमाटर, और ये हमने अपने घर का रसीला रसीला टमाटर डाल दिया है। और इधर हमारी जो रोटियां भी हमने बेल के रख लिया है, क्योंकि अकेले ही दोस्तों रोटी बेलना भी है, उसको सिजाना भी है, तो हमने एडवांस में तीन चार रोटियां बेल के रख ली। इधर तावा भी गर्म हो चुका है। तो दोस्तों आज कॉलेज स्टाइल जैसे हम कॉलेज में बनाते थे खाना वैसा ही बना रहे हैं। कान्हा जी को भी भोग वैसा ही लगा रहे हैं, जल्दी जल्दी वाला। और ये रही कान्हा जी, अब खाना बन चुका है तो कान्हा जी की थाली तैयारी हो रही है। ये गई कान्हा जी की दो रोटियां और साथ में इनको जाएगा जो हमने यमी टेस्टी क्रंची बना रखा है कतरा, तो ये गया लौकी का कतरा पहले, और ये साथ में गया आलू का कतरा, और ये गई उनको टेस्टी टेस्टी लौकी की सब्जी। तो दोस्तों आज कान्हा जी को भोग एकदम यम्मी टेस्टी बन रहा है। देख गरम गरम इनकी लौकी की सब्जी हो गई और ये इनकी थाली रेडी हो चुकी है दोस्तों कान्हा जी की। तो फाइनली थाली हमारी रेडी हो चुकी है। देखो देखिए कि दोस्तों कितना सुंदर दिख रहा है हमारा थाली कान्हा जी का भोग का। तो इधर पावनी आ चुकी हैं कान्हा जी का भोग लेने के लिए और कान्हा जी को भोग चढ़ाएंगी। तो देखिए दोस्तों सुबह सुबह पावनी ने कान्हा जी की आरती भी कर ली है। देखिए कितना सुंदर कान्हा जी हमारे दिख रहे हैं आज, और पावनी ने कितना बढ़िया सजाया है कान्हा जी को, ठाकुर जी को अपने। देखिए तो सुबह की भी आरती भी हो चुकी है। अब कान्हा जी को दोस्तों अब भोग लगेगा। तो कान्हा जी का भोग पावनी लेके आ चुकी हैं। इधर रही पावनी। तो अभी हम आरती की थाली हटा देते हैं दोस्तों। और ये कान्हा जी का भोग आ गया है जो हमने टेस्टी टेस्टी कान्हा जी के लिए बनाया है। तो जिसमें ये देखिए दोस्तों को लौकी की सब्जी है, कतरा है, आलू और लौकी की और रोटी। तो पावनी अभी जा रही है भोग लगाने कान्हा जी के लिए। तो दोस्तों ये कान्हा जी को हमारे मॉर्निंग का भोग लग रहा है और कान्हा जी बड़ी सुंदर से दिख रहे हैं दोस्तों। बस फाइनली रुक जाओ।
हाथ उठाओ। हम्म। हाँ, कतरा खिलाओ। ये कतरा भी खा रहे हैं दोस्तों, देखिए कान्हा जी हमारे। और ये लौकी का भी कतरा खा रही है। तब दोस्तों हम इनको कान्हा जी को भोग ग्रहण करने देते हैं और तब तक के लिए दोस्तों सबको राधे राधे।